Rajasthan के डीग स्थित कामां में 4 फरवरी को मोक्ष कल्याणक महोत्सव के साथ श्री मजनेन्द्र शांतिनाथ जैन बिंब पंचकल्याणक प्रतिष्ठा महोत्सव का विधिवत समापन हुआ। इस दौरान सभी श्रावक श्राविकाओं ने विश्व कल्याण की भावना भाई।
मुनिकुंजर आचार्य अंकलीकर परंपरा के पट्टाधीश प्राकृत केसरी आचार्य श्री सुनील सागर जी महाराज सत्संग के सानिध्य ने इस बार कामां के भक्तों को धन्य कर दिया। 28 फरवरी से 4 मार्च तक आयोजित पंचकल्याणक प्रतिष्ठा महोत्सव का जमकर आनंद लिया। 4 मार्च को मोक्ष कल्याणक के साथ इस महोत्सव का समापन किया गया। इस दिन का शुभारंभ नित्यमय पूजन अभिषेक शांति धारा के साथ हुआ। अब वह वक्त आया जब केवल्य ज्ञान होने के बाद प्रभु को निर्वाण की प्राप्ति होती है। उनका शरीर अग्नि में जलकर मोक्ष गमन कर जाता है। मोक्ष गमन होते ही सभी सामूहिक रूप से निर्वाण लाडू अर्पित करते हैं। महोत्सव के समापन बेला में विश्व शांति महायज्ञ किया गया। हवन यज्ञ में आहुतियां देते हुए श्रावक श्राविकाओं ने विश्व कल्याण की भावना भाई। प्रवचन के दौरान आचार्य श्री सुनील सागर जी महाराज ने कहा कि अच्छे लोगों और अच्छे दानदातारों का सम्मान होना ही चाहिए, जिससे अन्य लोगों को भी प्रेरणा मिले।
अच्छे कार्यकर्ताओं के, अच्छे लोगों के सम्मान होते ही हैं, होना ही चाहिए। लेकिन सम्मान होना अलग बात है और सम्मान का भूखा होना अलग बात है। हमें सम्मान का भूखा नहीं होना चाहिए, हमें अपने कर्तव्य करने के लिए कार्य करना चाहिए। आप करते रहिए, सम्मान की परवाह मत कीजिए। हम कुछ ऐसे लोगों को जानते हैं कि सम्मान के मौके पर वो गैर हाजिर हो जाते हैं और वो कहते हैं कि मैंने अपना कर्तव्य किया है और इससे लोग और सीखें, इसके एवज में मुझे कुछ नहीं चाहिए। फिर भी अच्छे कार्यकर्ताओं का, अच्छे दानदाताओं का जनता के सामने आने से लोगों को भी वैसा करने का उत्साह बनता है।
Panchkalyanak Mahotsav के समापन अवसर पर विभिन्न स्थानों से आए भक्तों के अलावा समिति से जुड़े सदस्यों ने भी अपनी अपनी प्रसन्नता व्यक्त की। भाजपा के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व सांसद राम स्वरूप कोली भी आचार्य श्री से आशीर्वाद प्राप्त करने पहुंचे, जहां गुरुदेव ने आशीर्वाद के रूप में उन्हें पुस्तक दी। आयोजक कमेटी ने कोली जी का स्मृति चिन्ह देकर स्वागत सम्मान किया। Jain Focus के लिए कामां Rajasthan से ब्यूरो रिपोर्ट।